हेलो इन्वेस्टर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT KI BAZAAR पर। interarch building ipo कल से अपने को ओपन होता हुआ देखने को मिल रहा है। बेसिकली कंपनी का क्या कामकाज है, क्या कंपनी के प्रमोटर्स का यहाँ पर व्यू बन रहा है, कितने का इशू है, कितने का ओएफएस है, कितनी आप कह सकते हैं प्रमोटर होल्डिंग्स बचती हुई देखने को मिलेगी आफ्टर द ओएफएस, सब पर बात करेंगे इस वीडियो में। एंड फाइनल वर्डिक्ट भी आपको एंड में मालूम पड़ता हुआ देखने को मिलेगा, क्या आपको अप्लाई करना है या avoid करना है, सब पर बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है, अपने एडवाइजर की सलाह लेकर ही किसी ipo में अप्लाई या avoid करें। We are not liable to any profit and loss. शुरुआत करते हैं कंपनी के ipo के साइज के साथ। तो 600 करोड़ का तो कुल मिलाकर ये इशू है, लेकिन यहाँ पर फ्रेश इशू जो है वो 200 करोड़ का है और 400 करोड़ का यहाँ पर कंपनी ओएफएस लाई है। अगर अपन बात करें प्रमोटर होल्डिंग की, तो प्री इशू प्रमोटर्स की होल्डिंग 87.53% के पास है और अभी ऐसा माना जा रहा है कि मोर देन 60% प्रमोटर होल्डिंग फिर भी यहाँ पर रहती हुई देखने को मिलेगी पोस्ट इशू, जो कि अभी यहाँ पर शो नहीं कर रहा है, बट आई थिंक सो इसी के आसपास यहाँ पर जितने भी मैंने इंटरव्यूज देखे हैं इसी के आसपास बताया जा रहा है कि इसी के आसपास 60% से 65% के बीच में यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग रहती हुई देखने को मिल सकती है। तो ज़्यादा डेफिनेटली पोर्शन प्रमोटर्स यहाँ पर डाइल्यूट नहीं कर रहे हैं। बाकी यहाँ पर अगर आप बात करेंगे दोस्तों कंपनी की, तो basically company PEB structure, pre engineering steel structures basically company बनाती हुई देखने को मिलती है। ये बेसिकली कंपनी का यहाँ पर कामकाज है। आप यहाँ पर कुछ स्ट्रक्चर्स देख रहे हैं, इसी के अंदर बेसिकली कंपनी यहाँ पर कामकाज करती हुई देखने को मिलती है। कंपनी की शुरुआत की बात करें, हिस्ट्री की बात करें, तो 1983 में कंपनी ने शुरुआत करी थी, जहाँ पर definitely pre engineering steel construction company provide करवाती हुई देखने को मिल रही थी इंडिया के अंदर। कंपनी क्या है, डिज़ाइन प्रोवाइड करवाती है, इंजीनियरिंग प्रोवाइड करवाती है, मैन्युफैक्चरिंग और ऑन साइट प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, ये सब बेसिकली कंपनी करवा के देती है अपने कस्टमर्स को, अपने क्लाइंट्स को। एंड यहाँ पर खास बात क्या है, overall one lakh forty one thousand metric ton की कैपेसिटी के साथ 2023 में कंपनी ने काम किया था और वो सेकंड हाईएस्ट इंस्टॉल्ड कैपेसिटी बन चुकी है और ओवरऑल 6.1% का मार्केट शेयर जो है ऑपरेटिंग इनकम के अंदर आ रहा है कंपनी का पीईबी प्लेयर्स इन इंडिया के अंदर। तो अच्छी खासी प्रोमिनेंट जगह है कंपनी की इस पूरे बिजनेस के अंदर। एंड ओवरऑल अगर कंपनी की वेबसाइट भी देखेंगे तो जैसा मैंने आपको कहा, प्री इंजीनियरिंग मेटल बिल्डिंग्स बनाती है company, roofing and cladding system provide करती है, नॉन इंडस्ट्रियल बिल्डिंग्स हो गई जैसे कि घर हो गए और बेसिकली जो भी आप कह सकते हैं मॉल्स होते हैं, सब ये सब बेसिकली कंपनी बनाती है। इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर से जुड़ी एक कंपनी है and basically structured steel and infrastructure related companies भी कंपनी बनाती है। और सस्पेंडिंग सीलिंग सिस्टम जो कि अपन आप कह सकते हैं पेट्रोल पंप्स में देखते हैं, वो भी कंपनी बनाती हुई देखने को मिलती है। तो ये बेसिकली कंपनी का कामकाज है। ओवरऑल कंपनी के वेबसाइट पर ही हम आ गए हैं, वी डिलीवर प्रोजेक्ट्स कंपनी के टैगलाइन है। एंड अगर आप कंपनी के ऑफिस की बात करें तो नई दिल्ली में कंपनी का एक ऑफिस है, कॉर्पोरेट ऑफिस कंपनी का नोएडा के अंदर भी है। एंड ओवरऑल ये कंपनी का दोस्तों मोटर रहता हुआ देखने को मिलता है, जहाँ पर कंपनी इनोवेशंस के साथ एक सर्टिफिकेशन बिल्डर है कंपनी का कामकाज। तो ये बेसिकली पूरा हमने कंपनी का कामकाज डिस्कस कर लिया है। बाकी अब इशू की बात कर ले तो कल इशू ओपन होगा, 21 तारीख को ये इशू क्लोज हो जाएगा। नौ सौ रुपये के 16 शेयर्स आपको यहाँ पर मिलते हुए देखने को मिलेंगे। बात करें यहाँ पर एम्प्लॉय की, अगर आप इस कंपनी के एम्प्लॉय है तो 85 रुपीज़ पर शेयर का यहाँ पर आपको डिस्काउंट मिलता हुआ देखने को मिलेगा। तो डेफिनेटली अगर आप एम्प्लॉय है तो आपको यहाँ फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। बाकी ओवरऑल यहाँ पर 35% हिस्सा रिटेलर्स के लिए, तो allotment would be definitely there for आप कह सकते हैं रिटेलर्स, क्योंकि आईपीओ का साइज भी 200 करोड़ के आसपास है फ्रेश इशू, और छः चार सौ करोड़ का यहाँ पर ओएफएस है। तो डेफिनेटली आप कह सकते हैं काफ़ी अच्छा रिटेल पोर्शन यहाँ पर रहता हुआ देखने को मिलेगा। अप्रॉक्सीमेटली 180 से 200 करोड़ का रिटेल पोर्शन जरूर यहाँ पर होगा। बाकी यहाँ पर अगर बात करेंगे अलॉटमेंट की तो 22 को अलॉटमेंट है, 21 को इस आईपीओ की क्लोजिंग हो जाएगी। उससे पहले रिफंड्स की बात करेंगे तो 23 को रिफंड जाएंगे और मंडे को ट्वेंटी सिक्स ऑफ आप कह सकते हैं अगस्त को आईपीओ लिस्ट होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो इस प्रकार से इस आईपीओ की पूरी लिस्टिंग रहती हुई देखने को मिलेगी। यहाँ पर मिनिमम INVESTMENT की बात करेंगे तो फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ का मिनिमम INVESTMENT अगर आप रिटेल में लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। बाकी आप मल्टीपल लॉट्स भी अप्लाई करके चल सकते हैं। ओवरऑल यहाँ पर आप 13 लॉट्स रिटेल के अंदर मैक्सिमम लगा सकते हैं। उसके अलावा अगर आप एच एन आई कैटेगरी में मिनिमम पैसा लगाना चाहते हैं तो अराउंड यहाँ पर आपको दो लाख एक हज़ार छः सौ रुपये का मिनिमम निवेश ज़रूर करना होगा। तो ये दोस्तों डिटेल्स है। इसके अलावा बात करें कंपनी के, अ, फाइनेंशियल ट्रैक रिकॉर्ड की तो फाइनेंशियल ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। 840 करोड़ से कंपनी 2022 के अंदर काम काज शुरू किया था और ओवरऑल 1300 करोड़ पर कंपनी का कामकाज आ चुका है। ऑलमोस्ट 500 करोड़ का जंप यहाँ पर अपने को देखने को मिल रहा है पिछले 3 साल के अंदर। 17 करोड़ का कंपनी का नेट प्रॉफिट था 2022 के अंदर एंड ओवरऑल यहाँ पर 86 करोड़ का प्रॉफिट आया है इस क्वार्टर, इस ईयर के अंदर। तो बहुत अच्छा बेसिकली कंपनी का कामकाज है और खास तौर पर क्या है, कंपनी के ऊपर कोई कर्जा नहीं है, सिर्फ 3 करोड़ 36 लाख का कर्जा है जो कि ऐसे ही चुक जाएगा, जैसे आप कह सकते हैं इशू पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और प्लस जैसे ये आप कह सकते हैं इशू कंप्लीट होगा, कंपनी के पास कैश काफ़ी ज़्यादा ज़ारा, सा, सारा होता हुआ देखने को मिलेगा। इससे कंपनी और डेवलपमेंट करती हुई देखने को मिलेगी, अपना टेक जो है उसको कंपनी सुधारती हुई देखने को मिलेगी और ये सब डेफिनेटली सुधर जाएगा। तो कंपनी का आप कह सकते हैं टर्न अराउंड यहाँ पर अपने को होता हुआ देखने को मिल सकता है। बाकी यहाँ पर अब तक ब्रोकर्स की बात करेंगे तो 2 ब्रोकर यहाँ पर सब्सक्राइब की सलाह ऑलरेडी दे चुके हैं और एक ब्रोकर ने यहाँ पर न्यूट्रल की सलाह दी है। मेंबर ने अब तक एक सब्सक्राइब यहाँ पर ऑलरेडी दे दिया है। तो ये अब तक का आप कह सकते हैं ब्रोकर review इस समरी इस आईपीओ का रहता हुआ देखने को मिला है। ग्रे मार्केट अपडेट्स की बात करें तो basically first of all Chittorgarh की बात करें तो यहाँ पर तीन सौ पच्चीस रुपये का प्रीमियम बन रहा है 36% का, और ये तीनों आईपीओज में सबसे हाईएस्ट जो प्रीमियम बन रहा है वो interarch building का ही बन रहा है चित्तौड़गढ़ की वेबसाइट पर। सेकंड वेबसाइट है अपने पास आईपीओ वॉच की, यहाँ पर ह्यूमंगस तीन सौ पचहत्तर रुपये का प्रीमियम बनता हुआ देखने को मिल रहा है। And last but not the least यहाँ पर चाणक्य की वेबसाइट पर अपना तीन सौ दस रुपये का प्रीमियम बन रहा है। तो तीनों वेबसाइट्स पर अपन ने प्रीमियम देख लिया एंड ओवरऑल थ्री थर्टी रुपीज़ के एवरेज प्रीमियम को अगर अपन लेके चले तो 5280 रुपीस का प्रॉफिट यहाँ पर एक लॉट पर करंट डे मार्केट प्रीमियम के हिसाब से बन रहा है। अगर आप यहाँ पर 10 परसेंट लेस भी करके चल रहे तो I think so 26 percent का भी मुनाफा यहाँ पर होता हुआ देखने को मिलेगा, तो उसमें कमी नहीं है। अगर आप लिस्टिंग के दिन भी पैसा आप बुक करते हैं तो उसमें कोई बात नहीं है। एंड ओवर आप लॉन्ग टर्म भी आप इस कंपनी को होल्ड करते हैं तो कंपनी बढ़िया है, लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव इसका अच्छा नजर आ रहा है। तो होप सो आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you friend watching this video.